नमस्कार बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ पाठ तीन, शब्द रचना। शब्द रचना है क्या? जो हम लोग वर्णों से शब्द बनाते हैं और उसकी संरचना मतलब उसको बनाते कैसे हैं, उसकी संरचना कैसे करते हैं, वो इस पाठ में पढ़ाया जाएगा। जैसे कि बस, लड़की, मैदान, ये तीनों विभिन्न वर्णों के मेल से बने हैं। वर्ण क्या? वर्ण मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। जो बस जो होता है, वर्ण होते ब, सा, का, ये जो आपका वर्णमाला होती है पूरी, छोटा से गया तक, वो क्या वर्ण होते हैं? तो उनको मिला करके जो शब्द बनता है उसको वर्णों के मेल को क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। और शब्द क्या होता है? जिनका कुछ अर्थ हो वही शब्द कहलाते हैं। जैसे बस, लड़की, मैदान। बस, बस कैसे बना है? ब, अ, स, अ, बस। लड़की, ल, अ, ड़, अ, क, ई, लड़की। मैदान, म, ए, द, आ, न, आ, तो हो गया मैदान। ये तीनों शब्द हैं क्योंकि इनमें कोई ना कोई अर्थ प्रकट हो रहा है। शब्द ये कब माने जाएंगे? जब वर्णों को हम मिला करके कोई शब्द तैयार करते हैं तो उस शब्द का कुछ ना कुछ अर्थ जरूर निकलता है। बस, तो बस का आपको मालूम है कि बस ये क्या होती है। बस का, बस का अर्थ है जिसमें बहुत सारे लोग बैठ करके यात्रा करते हैं। अब है लड़की। लड़की मीन्स आपको मत पता है कि एक जो है स्त्री, छोटी बच्ची जिसकी जो है वो हो गई लड़की। उसका अर्थ ये है कि कुछ ना कुछ उसका मीनिंग, उसका अर्थ जरूर होगा। मैदान, मैदान कैसा होगा? एक बड़ा खाली पड़ा मैदान जिसमें पेड़ पौधे भी लगे हो सकते हैं, खाली भी हो सकता है, है ना, वो हो गया मैदान। तो इन वर्णों को जब मिला करके शब्द बना तो उसका जो अर्थ प्रकट होगा तभी वो शब्द कहलाएगा। इसका जो है परिभाषा इस प्रकार होगी, वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। सार्थक मेल होना बहुत आवश्यक है। अगर निरर्थक मेल हुआ, मतलब जब उसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है अगर शब्द का, तो वो शब्द की कैटेगरी में नहीं आएगा, शब्द नहीं माना जाएगा। हिंदी भाषा में सब शब्दों को तीन आधार पर बांटा गया है, उत्पत्ति के आधार पर, बनावट के आधार पर और प्रयोग के आधार पर। शब्द को तीन तरह के आधार पर बांटा गया है। पहला है उत्पत्ति के आधार पर। शब्द चार प्रकार के होते हैं। जो उसका उत्पत्ति शब्द की हुई उसके चार प्रकार होंगे, तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द और विदेशज शब्द। उत्पत्ति के आधार पर शब्द जो है तत्सम शब्द जो है, ये शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में ज्यों के त्यों अर्थात उसी रूप में ले लिए गए। जैसे कि भाषा आप जानते हैं कि कई प्रकार की होती है, तो संस्कृत एक भाषा है जो आपको हिंदी से ही रिलेटेड है, जो आपको पता है। उसमें कुछ ऐसे शब्द हैं जो कि उसको जैसा था उसको कोई रूप बदला नहीं गया है, उसकी सब शब्द रचना में कोई भी परिवर्तन करे बगैर उसको उसी रूप में हिंदी में ले लिया गया है। जैसे सर्प, ग्राम, सत्य, सूर्य, कार्य, प्रथम, ये शब्द जो हैं आपको हिंदी की पुस्तक में भी मिलेंगे और संस्कृत के पुस्तक में भी ये इसी प्रकार होंगे। वो संस्कृत से लिए गए ये शब्द हैं जिनका कोई भी बदलाव नहीं किया गया। अब तद्भव शब्द, ये शब्द संस्कृत शब्दों के रूप में कुछ बदलाव के साथ हिंदी भाषा के प्रयोग होते हैं। जो संस्कृत भाषा है उसके पहले तो तत्सम शब्द में थे कि उसी प्रकार उनको हिंदी में ले लिया गया, लेकिन तद्भव शब्द आने पर संस्कृत भाषा के कुछ शब्द हैं जिनको कि कुछ बदलाव करा गया है, ज़्यादा ना बदल करके थोड़ा सा उसमें परिवर्तन करके और उसको हिंदी भाषा में ले लिया गया। जैसे दही, दधि, दधि शब्द जो है काहे का है? संस्कृत का। सांप और सर्प शब्द किसका था? संस्कृत का। उसको थोड़ा सा बदला और सांप बना दिया और हिंदी में प्रयोग कर लिया। ग्राम, ग्राम आपका संस्कृत शब्द है और इसको थोड़ा सा बदल करके गांव बना के हिंदी में ले लिया गया। सत्य, सत्य को जरा थोड़ा बदल करके सच बनाया हिंदी में और उसको ले लिया हिंदी में। पहला, अब का, कार्य, कार्य मतलब काम, प्रथम मतलब पहला, ये कुछ शब्द हैं जो कि थोड़े से बदलाव के साथ हिंदी भाषा में ले लिए गए। अब है देशज शब्द। देशज शब्द क्या होता है? देशज अर्थात देश में उत्पन्न, जो जिन शब्दों की उत्पत्ति अपने ही देश में हुई है उसको ये शब्द भारत के विभिन्न क्षेत्रों से तथा आम बोलचाल की भाषा के लिए गए हैं। जो अपने ही विभिन्न क्षेत्रों में कुछ ऐसी जो है शब्द होते हैं जो बोलचाल की भाषा में रहते हैं और लिखने में कम प्रयोग में आते हैं। अभी जो है, जो बोलचाल की भाषा में कुछ शब्द लिए गए हैं वो हो गए आपके जो देश में ही उत्पत्ति उत्पत्ति हुई है, जिनका जन्म हुआ है, वो आपके देशज शब्द हैं। जैसे खिचड़ी, जूता, पैसा, पगड़ी आदि। ये शब्द जो है हमारे भारत देश के हैं और विभिन्न उसके जो विभिन्न क्षेत्र हैं उनके अंदर ये शब्द बोले जाते हैं। अब है विदेशज शब्द। दूसरे देशों की भाषाओं से हिंदी में आए शब्द विदेशज या विदेशी शब्द कहलाते हैं। हम लिखते हैं जब तो कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं जिनकी उत्पत्ति हमारे देश में ना हो करके दूसरे देश के भाषाओं के में रहती है वो शब्द। उनको हमने उसी प्रकार अपने हिंदी में समाहित करके उनको हिंदी भाषा के शब्द बना दिए। उनको विदेशज शब्द कहते हैं। मतलब विदेश से लाए हुए शब्द, यानी विदेशी भाषाओं में से ले करके अपनी भाषा में उनको उसी प्रकार ले लिया गया है, जिस प्रकार वो विदेशी भाषा में थे। जैसे लालटेन, यह हमारे देश में इस शब्द की उत्पत्ति नहीं हुई है। ये मैं, हम लोगों ने दूसरे देश की भाषा के शब्द को अपनी भाषा में समाहित कर लिया। स्टेशन, स्कूल, पादरी, ज़मीन, बंदूक, सब्ज़ी, आदमी, वकील, सौगात, रुमाल, तौलिया, कमरा आदि। तो ये शब्द जो हैं विदेशी शब्द, इनको क्या बोलेंगे? विदेश, विदेशी शब्द। और ये इनको हमने बिल्कुल विदेशी के शब्दों को अपने देश की भाषा हिंदी में समाहित कर लिया। तो ये हो गए विदेशज शब्द। आशा करती हूँ कि आपको इतना समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।